इसी प्रकार अन्य प्रसंगों को श्रवण करने के लिए महाराज श्री के एकमात्र अधिकृत ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करके BELL ICON को अवश्य दबा दें।
इसलिए मेरे प्रभु ने कहा, बांटी विपत्ति सब ही मोही तो मही बड़ी कठिन। विपत्ति का बंटवारा कर लीजिए। 14 साल हम आपको नहीं देखेंगे, 14 साल आप हमको नहीं देखेंगे, 14 साल हम आपके स्मरण में रहेंगे, 14 साल आप हमारे स्मरण में रहेंगे, 14 वर्ष हम वन में रहेंगे, 14 वर्ष आप सब अयोध्या में रहेंगे। श्रेष्ठ भाई को ही कुछ समय में स्मरण किया जाता है। देखो भैया, भाई मैंने भुजा, निरपेक्ष होकर, सापेक्ष होकर नहीं, अपना श्रेष्ठत्व अपने हाथ में। हमारा कर्तव्य क्या है, हम इसका चुनाव करें। उनका कर्तव्य क्या है, हम दुखी कब होते हैं? जब हम उनके कर्तव्य का स्मरण करने का प्रयास करते हैं। उनका कर्तव्य क्या है, हम दुखी होंगे। हमारा कर्तव्य क्या है, हम इसका चिंतन। हमारा कर्तव्य क्या है, करना। लेकिन सावधान, धर्म व्यवहार कभी अकेले करना नहीं, सबको समेट के करना। परिवार में हो, समाज में हो, गांव में मंदिर भी बनवाना है तो अकेले अपने पैसे से कभी बनवाइएगा भी नहीं, क्योंकि आप नहीं हैं तो कोई दीपक भी नहीं जलाएगा। 500 नहीं 50 रुपया चाहिए, पूरा गांव मिलकर के लगावे तभी मंदिर में दिया जलेगा, नहीं तो नहीं जलेगा। समाज का कार्य, धर्म का कार्य, सार्वजनिक कार्य सबके भाव से, सबके संकल्प से, सबके मन से समाहित संपन्नित होना चाहिए। इससे सबकी आत्मा, मन, हृदय उसमें सन्नद्ध रहता है, जुड़ा रहता है। प्रभु ने कहा, कुअवसर उपस्थित होता है तो श्रेष्ठ भाई ही संग होते हैं।
न्यायालय में, चिकित्सालय में, श्मशान में जो उपस्थित है वो हमारा। न्यायालय में, चिकित्सालय में, श्मशान में। और ऐसा भी नहीं है कि जब कोई विपत्ति आवे तभी हम प्रतीक्षा करें, उनके घर में विपत्ति होगी तभी हम जाएंगे, संपदा आएगी तो कदापि नहीं जाएंगे। ये भी उत्पात अच्छा नहीं। सबकी मन की अपनी गति है, लेकिन दुख आवे, पहाड़ टूटे तो वहां उपस्थित रहना आवश्यक है। ये मानव का धर्म है। परमात्मा ने संभारा, स्नेह दिया, लाड़ लड़ाया। भरत जी गदगद हो गए, आज्ञा मिली, हाथ जोड़कर चरणों में प्रणाम किए। प्रभु देव देव अभिषेक हित गुरु अनुशासन पा, आने सब तीरथ सलिल तेहि।
तेहि रजा।
प्रभु अभिषेक के लिए गुरुदेव भगवान की आज्ञा पाकर सब सामग्री लाए हैं, उसके लिए क्या आज्ञा है? सरकार भरत जी प्रतीक्षा नहीं करते उत्तर की। प्रभु जहां श्री चरण पड़े हैं चित्रकूट धाम में, आज्ञा हो तो हम उस सब क्षेत्रों का दर्शन कर लेते। अवश्य दर्शन करिए, अत्रि महाराज की आज्ञा लीजिए और अभिषेक की सामग्री जो लाए हैं उनकी आज्ञा अनुसार कहीं पधरा दीजिए। अभिषेक की सामग्री एक कूप दिव्य था, उसमें पधराई गई, उसका नाम भरत कूप पड़ा है, आज भी है, आप जाएंगे दर्शन होगा। प्रवेश करते ही पहले भरत कूप पड़ता है। 5 दिन में भरत भैया ने चित्रकूट के पावन क्षेत्रों का दर्शन किया है और 5वें दिन के भोर वेला में, छठे दिन के भोर वेला में प्रातर्विधि से निवृत्त होकर सब लोग परमात्मा के पावन आश्रम पर पधारे। आज विदा का दिन है। अब सब लोग जब उपस्थित हो गए, सबका स्वागत भैया, श्रेष्ठ जनों को वंदन, इतर जनों को आशीर्वाद, सब चुप, विदा कहे कौन? हाथ जोड़कर प्रणाम पूर्वक भरत जी ने कहा, प्रभु अब हम श्री अवध जाएं। प्रणाम करते भरत जी को भगवान ने हृदय से लगा लिया, समझाया मुखिया को कैसे रहना। लाला मुखिया मुख सो चाहिए, खान पान कहूँ पाले पोसे तुलसी।
मुखिया का स्वभाव मुख जैसा, विवेक पूर्वक सारे अंगों का जैसे मुख पालन करता है, मुखिया को सबका पालन करना चाहिए। आप चिंता करिएगा नहीं, यहाँ और राजसत्ता दोनों का संभाल गुरु कृपा मिथिलेश जी करेंगे। हम आप बस आज्ञा मान करके व्यवहार करते जने। राजधर्म क्या है? जैसे मन का मनोरथ जब तक लक्ष्य पूर्ण हो जाए चर्चा की नहीं जाती है। भैया भरत जी का गुरुदेव भगवान की कृपा, मिथिलेश जी की कृपा, सब भाव समेट कर प्रभु प्रबोध तो बहुत भांति कर रहे हैं, परंतु भरत जी के चित्त में शांति नहीं आती। भरत जी भगवान से कुछ चाहते हैं। भरत का शील, श्रेष्ठ समाज का संकोच, सचिव माताओं की उपस्थिति, भगवान चाहकर भी नहीं कर पा रहे, परंतु अकारण करुणा वरुणालय की कृपा बरसी और मेरे प्रभु ने प्रभु करी कृपा पावरी दीने, सादर भरत शीश धर लेने। प्रभु कर कृपा पावरी दीने, सादर भरत चरण पीठ करुणा निधान के, जनु जुग जामिक प्रजा प्राण
चरण पीठ
ना।
जनु जुग जामिक प्रजा भरत स्नेह रतन के आखर जुग जनु जीव जतन हम भरत स्नेह
सीताराम राम राम। मोट भरत स्नेह रतन
आखर जुग जनु
भरत मुदित अब लंब
लंब लहेत
अस सुख जस
सिय
राम रे,
भरत मुदित लंब लहेत
अस सुख जस
सिय राम रहे।
राम अस सुख जस
अस सुख जस सिय राम रहे।
आयस।
अस सुख जस सिय राम रहे।
भरत जी को लगे मानो ये चरण पादुकाओं के स्वरूप में परमात्मा श्री सीताराम जी ही मेरे साथ श्री अयोध्या चल रहे। भरत मुदित अवलंब अस सुख जस सिया।
राम रहे।
भरत जी ने पादुकाएं प्राप्त की और फिर दंडवत प्रणाम किया। प्रभु ने उठा लिया, भरत जी को हृदय से लगाया। आज करुणा निधान परमात्मा के नेत्र बारज लोचन मोचत बार
मोचत रे देख दशा
देखे सुर सभा।
दुखा।
कमल नयन से परमात्मा के भैया के प्रति प्रेम अश्रु बह चले। इधर भरत जी रो रहे हैं, उधर मेरे प्रभु रो रहे हैं। यह देखकर जगत में जिनकी गति नहीं है, मन में वैराग्य अवस्थित है, ऐसे ऋषि मुनि जितने उपस्थित थे, मिथिलापति विदेहराज गुरुदेव, माताएं सब रोने लगे। पूरा चित्रकूट आज करुणा के समुद्र में अवगाहन करने लगा। सबके ही सब देवताओं की सभा भी देखकर दुखी हो गई। काहे? भैया का प्रेम देखकर। जब जब याद आई भाई के दुलार तोहरा, तब तब काटे धाई अंगना, तब तब काटे धाई अंगना, अरे द्वार तोहरा। जब जब याद
भाई के दुलार
भाई के दुलार, जब जब याद आई भाई के।
भाई के दुलार तोहरा।
प्रभु विदा नहीं करना चाहते हैं, धर्म केंद्र में है।
वचन केंद्र में है, सत्य केंद्र में है। विदा तो करना ही पड़ेगा, जाना तो पड़ेगा। 14 वर्ष वन में रहना है, 14 वर्ष अवध में रहना है। पिताजी ने वचन दिया मां को। जीवन में कभी भी किसी को वचन न दिया जाए, अति प्रसन्नता में वचन न दिया जाए, अति क्रोध में कोई निर्णय न लिया जाए। ये दोनों मनुष्य के जीवन के जाने तक त्रास देते हैं।
इसी प्रकार अन्य प्रसंगों को श्रवण करने के लिए महाराज श्री के एकमात्र अधिकृत ऑफिशियल यूट्यूब चैनल को SUBSCRIBE करके BELL ICON को अवश्य दबा दें।